Hello dear student, K L POLYTECHNIC के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। Student development of Android application subject में आज का जो टॉपिक है यूनिट नंबर थर्ड में इवेंट हैंडलिंग इन एंड्रॉयड। आज का जो टॉपिक है, इस टॉपिक में हम आपको ये पूरा टॉपिक कवर करेंगे और साथ ही आपको बता दें कि इस टॉपिक से आपका एग्ज़ाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कम से कम दो से तीन क्वेश्चन इस टॉपिक से बन सकता है, ठीक है। तो आप इसको ध्यान से देखेंगे और साथ ही साथ इसको नोट्स भी आप, आपको नोट्स भी प्रोवाइड किया जाएगा, आप नोट्स भी बनाएंगे, ठीक है। तो इवेंट हैंडलिंग क्या होता है, देखिए सबसे पहले इवेंट हैंडलिंग को समझने से पहले समझते हैं कि इवेंट क्या होता है, ठीक है। इवेंट कुछ नहीं, changing the state of object, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसके स्टेट को चेंज करना। सपोज कि जब हम कोई बटन क्लिक करते हैं तो वो क्या होता है, बटन को क्लिक करने के बाद वो क्या होता है, वो दूसरे, दूसरे ऑब्जेक्ट पे वो क्या होता है, मूव होता है या रन होता है, ठीक है। तो जैसे सपोज हमने कोई एक, अ, यूआई बनाया हुआ है, इसमें, इसमें मैंने enter the first number, enter the second number, यहाँ पे ऐड बटन हमने दिया हुआ है। तो यहाँ पे सपोज जब हम यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करते हैं तो ये क्या होता है, enter the first number, enter the second number. और यहाँ पे जब हम ऐड बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारा क्या होता है, हमारा जो ऑब्जेक्ट होता है वो क्या हो जाता है, वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो कह रहा है कि आपका इवेंट क्या है, इवेंट जो है changing the state of object है, क्लियर है। अब इवेंट हैंडलिंग क्या है, इवेंट हैंडलिंग की बात करें तो event are message or notification which are generated by control such a button, check box, radio button, etc. कह रहा है कि इवेंट क्या है, इवेंट कुछ नहीं, एक मैसेज और नोटिफिकेशन है जो क्या होता है, जो किसी button, check, check box, radio button इत्यादि से क्या होता है, क्रिएट होता है, या इसको हम क्लिक करते हैं जब तो क्या होता है, हमारा इवेंट क्या होता है, जनरेट होता है, क्लियर है। उसके बाद अगर बात करें कि system respond to those message or notification by executing some code, यानी कि, अ, अगर सपोज मैंने बताया कि आपको enter the first number, enter the second number, add is equal to, अब यहाँ पे जो आपका इवेंट के बैकग्राउंड में जो भी, अ, एग्जीक्यूशन हो रहा है, यानी कि सम कोड एग्जीक्यूट कर रहे हैं तब जाके आपका दो नंबर, अ, दो नंबर को क्या हो रहा है, दो नंबर ऐड हो रहा है, क्लियर है। तो इवेंट क्या है, event is a action it acquire when a user interact with mobile application. कह रहा है कि इव-, इवेंट क्या है, एक एक्शन है, यह तब एक्वायर होता है, एक्वायर होता है जब हमारा यूजर जो होता है किसी मोबाइल एप्लीकेशन के साथ क्या करता है, इंटरेक्ट करता है, किसी बटन जैसे लाइक आपने बताया कि रेडियो बटन, अ, चेक बटन, अ, पे क्या करता है, क्लिक करता है, यानी कि एक, एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट पे वो मूव कर, अ, करता है, या कह सकते हैं कि changing the state of object, clear है।
Event in Android are many different form like keystroke, touch, input and many other. ठीक है, आपका जो टच इनपुट है, यानी कि हम जो इनपुट देते हैं आपको, आप स्क्रीन पे जो भी इनपुट देते हैं, अब अब वो इनपुट देने के बाद उसकी स्टेट चेंज हो जाती है, तो ये ये क्या है, इवेंट है। अगर इवेंट हैंडलिंग की बात करें तो सपोज ये आपका एक कैलकुलेटर है, ठीक है, कैलकुलेटर है। अब हमें क्या करना है, टू प्लस फाइव को क्या करना है, यहाँ पे ऐड करना है। अब is equal to जो आता है, अब यानी कि इसको किस तरीके से हम अपने एंड्रॉयड में मैनेज करेंगे, ठीक है, इसकी जो वैल्यू होगी वो सेवन होगी, तो किस तरीके से इसको हम मैनेज करें। इवेंट हैंडलिंग का मतलब होता है कि इवेंट को मैनेज करना, ठीक है। इवेंट हैंडलिंग का मतलब होता है कि इवेंट को मैनेज करना, क्लियर है। और हमारा जो इवेंट होता है, इवेंट में जितना भी एंड्रॉयड में जितने भी इवेंट होते हैं, first in first out scheduling का उपयोग करके एक सीक्वेंस में स्टोर किए जाते हैं, ठीक है। इसके लिए आगे आगे हम आपको बताएँगे कि आपका जो एंड्रॉयड इवेंट मैनेजमेंट है ये तीन कॉन्सेप्ट पे फॉलो करता है, तीन कॉन्सेप्ट को फॉलो करता है, जिसमें आपका पहला है इवेंट लिसनर, दूसरा है इवेंट हैंडलर, तीसरा है इवेंट लिसनर रजिस्ट्रेशन। ये आपका जो है, ये तीनों जो है, ये आपका एंड्रॉयड में जो भी इवेंट मैनेजमेंट होता है उसको फॉलो करने के लिए, उसको फॉलो करवाने के लिए आपके ये तीन कॉन्सेप्ट हैं, जिसमें आपका पहला क्या है, इवेंट लिसनर। इवेंट लिसनर क्या होता है, ये टॉपिक आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इस टॉपिक्स में आपको अभी आप आगे बताता हूँ कि क्या इस टॉपिक से क्वेश्चन आएँगे। इवेंट लिसनर क्या होता है, इवेंट लिसनर एंड्रॉयड के बिब क्लास, बिब क्लास के लिए एक क्या है, इंटरफेस है या एक सिंगल कॉल बैक मेथड है। जब यूजर एक्शन के द्वारा, जब यूजर एक्शन के द्वारा लिसनर के साथ रजिस्ट्रेशन किया गया गया हो तो बिब एक्टिवेट हो जाता है, तो यह मेथड कॉल किया जाता है। यानी कि इवेंट लिसनर मेथड कब कॉल किया जाता है, आगे मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। देखिए इवेंट लिसनर मेथड कब कॉल किया जाता है, जब यूजर कोई क्या करता है, यूजर कोई एक्शन परफॉर्म करता है। जैसे आपका पहला आपका है इवेंट लिसनर में on click, on click method कब, ऑन क्लिक मेथड क्या होता है या कब कॉल किया जाता है, यह इवेंट तब होती है, यानी कि यह इस इवेंट को तब कॉल किया जाता है जब यूज़र टच स्क्रीन पर एक आइटम पर क्लिक करता है। ऑन क्लिक का मतलब कि हमारी जो स्क्रीन, हमारी जो टच स्क्रीन है उस पर यूज़र किसी एक पर्टिकुलर आइटम पे क्या करता है, क्लिक करता है, तो ये ऑन क्लिक मेथड क्या होता है, कॉल किया जाता है। तो देखिए इतने जितने भी इवेंट लिसनर में आपकी ये कॉल बैक मेथड हैं, आपके कोई ना कोई एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ऑन फोकस मेथड कब कॉल किया जाता है या ऑन की इस तरीके से आपको ऑप्शन दे देगा, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है।
On long click, on long click method कब कॉल किया जाता है? कह रहा कि ये इवेंट तब होता है जब यूजर एक सेकेंड से अधिक समय तक किसी आइटम या स्क्रीन पर क्लिक करता है। मतलब ऑन लॉन्ग यानी कि जो आप ये इवेंट तब परफॉर्म होता है जब हमारा जो यूजर होता है वो एक सेकेंड या एक सेकेंड से तक, एक सेकेंड से अधिक समय तक क्या, क्या करता है, किसी आइटम या स्क्रीन पर क्लिक करता है। क्लियर है? उसके बाद अगला है ऑन फोकस चेंज। कह रहा है कि ऑन फोकस चेंज यह इवेंट तब होता है जब कोई यूजर किसी आइटम से दूर जाता है या जाता है जो फोकस, जो फोकस पर था। ऑन फोकस चेंज यानी कि हम जिस इवेंट पर हैं, यानी कि जिस हम जिस, जिस किसी पर्टिकुलर स्क्रीन पे हैं उससे हम दूर जाना, उससे हम क्या कर रहे हैं, एक तरीके से उससे दूर जा रहे हैं, यानी उस पर हम फोकस को जिस पे, जिस पे हमारा पर्टिकुलर फोकस था उससे हम क्या, क्या कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, उसको दूर जा रहे हैं। ऑन की, ऑन की मेथड कब कॉल बैक किया जाता है? यह इवेंट तब होती है जब कोई यूजर किसी वस्तु पर फोकस करता है और क्लिक करता है। मीन्स कि किसी पर्टिकुलर बटन पर, किसी पर्टिकुलर बटन पे क्लिक करता है, ठीक है, या उस पर फोकस करता है, ठीक है। उसके बाद अगला है आपका ऑन टच। ऑन टच क्या होता है? यह इवेंट तब होती है जब कोई यूजर गेस्चर या साधारण टच या टैप से किसी पर्टिकुलर रेंज को टच करता है। ऑन टच का मतलब होता है कि ये इवेंट तब परफॉर्म होती है। इवेंट का मतलब क्या है? इवेंट का मतलब आप जस्ट एक्शन समझिए कि हम, हमें करना क्या है, ठीक है, हम कर क्या रहे हैं या इसका हमें रिजल्ट क्या होगा, ठीक है। तो आपका जो ऑन टच होता है, ऑन टच ये तब, ये तब एक तरीके से कॉल बैक होता है कि जब कोई यूजर किसी गेस्चर या कह, कह सकते हैं किसी पर्टिकुलर एरिया के या किसी पर्टिकुलर स्क्रीन के किसी पर्टिकुलर रेंज को टच करता है, ठीक है। उसके बाद अगला है ऑन क्रिएट कंटेक्स्ट मेनू। यह इवेंट तब होती है जब एक कंटेक्स्ट मेनू बनाया जाता है, ठीक है। जब कोई कंटेक्स्ट मेनू क्रिएट होती है तब इसको हम कॉल करते हैं on menu, on menu item click. यह तब होता है जब यूजर मेनू से किसी आइटम पर क्लिक करता है या उसका सिलेक्शन करता है। तो ये आपके इवेंट लिसनर, आपका जो है इवेंट लिसनर से रिलेटेड आपके कॉल बैक मेथड थे। तो इसको आपको पढ़ना, इसको एकदम केयरफुली आपको पढ़ना, क्योंकि ये टॉपिक एग्जाम में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के तौर पे पूछा जा सकता है। क्लियर है? अगला हमारा है जो दूसरा है इवेंट हैंडलर। इवेंट हैंडलर क्या होता है? किसी भी इवेंट को हैंडल करना, ठीक है। तो इवेंट हैंडलर क्या है कि रियल तरीके हैं जिनके द्वारा एक्शन परफॉर्म होता है, यानी कि जिनके द्वारा एक्शन को मैनेज किया जाता है, एक्शन को परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। एक इवेंट होने के बाद इवेंट लिसनर रजिस्ट्रेशन है, यानी कि इवेंट हैंडल होने के बाद जो अगली प्रोसेस है वो इवेंट लिसनर रजिस्ट्रेशन है। अब इवेंट लिसनर और इवेंट हैंडल को कार्य करते हैं कब? जब ये कब कॉल करते हैं, इसके कुछ मेथड हैं। देखिए इसमें इवेंट हैंडलर का काम क्या होता है, जिसमें on key up, on key up को कब कॉल किया जाता है, जब कोई की इवेंट होती है, यानी कि जब किसी की पे कोई एक्शन होता है तो सिस्टम इस मेथड को कॉल करता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा है ऑन की डाउन, जब की डाउन इवेंट होती है तो सिस्टम इस मेथड को लागू करता है, ठीक है। जब कोई की डाउन यानी कि कोई आपकी कोई, अ, कोई आपकी स्क्रीन पे की डाउन यानी कि आपका कोई की डाउन से रिलेटेड आपका एक्शन होता है तो इस मेथड को क्या होता है, कॉल किया जाता है। उसके बाद आपका अगला है ऑन टच इवेंट, ये कब होता है, ये जब सम टच इवेंट होती है तो इस इस मेथड को कॉल किया जाता है। उसके बाद अगला है ऑन फोकस चेंज, सिस्टम इस मेथड को तब लागू करता है जब कोई वस्तु फोकस में आ जाती है या फोकस खो देती है। तो ये आपका इवेंट, आपका ये क्या है, आपका इवेंट हैंडलर है। साथ ही आपका जो लास्ट है इवेंट लिसनर, इवेंट लिसनर क्या है, इवेंट लिसनर रजिस्ट्रेशन वह प्रक्रिया है जिसमें इवेंट लिसनर इवेंट हैंडलर के साथ रजिस्टर होते हैं। यानी कि ये आपका जो लास्ट है इवेंट लिसनर या रजिस्ट्रेशन, ये क्या होता है, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि हमारा जो इवेंट लिसनर है और इवेंट हैंडलर है, हैंडलर है को एक साथ हम इसको क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं, उसको रजिस्टर करते हैं, क्योंकि हैंडल केवल एक लिसनर इवेंट को फायर करेगा। मीन्स कि आपका जो लिसनर इवेंट है उसको मैनेज करने के लिए या लिसनर इवेंट है उसको मैनेज करने के लिए, उसको हैंडल करने के लिए आपका इवेंट लिसनर रजिस्ट्रेशन यूज होता है, ठीक है। साथ ही साथ उसके कुछ मेथड हैं एंड्रॉयड इवेंट लिसनर रजिस्ट्रेशन के, जिसमें पहला आपका है इवेंट लिसनर को रजिस्ट्रेशन करने से करने का पहला तरीका सीधे एक्टिविटी, मैंने एक्टिविटी के बारे में बताया चुका है, इसके बारे में activity main dot X M L file जो होती है में उसका उल्लेख करना है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है हम लिसनर इंटरफेस को लागू करने वाले एक्टिविटी क्लास का उपयोग करके इवेंट लिसनर को भी रजिस्टर कर सकते हैं। उसके बाद एनोनिमस क्लास का उपयोग करके, तो ये आपके क्या है इवेंट हैंडलर हैंडलिंग इन आपका एंड्रॉयड में है। साथ ही अगर आपने जावा पढ़ा होगा तो इसमें भी जावा में भी आपके एंड्रॉयड, सॉरी आपको इवेंट हैंडलिंग मिलेगा कि changing the object state of object, changing the state of object is also called event handling, is also called event, ठीक है। अब इवेंट को मैनेज करना, इवेंट को मैनेज करना या किसी एक्शन को मैनेज करना, उसको क्या बोलेंगे हम, इवेंट हैंडलिंग बोलेंगे। तो इस टॉपिक को पूरा पढ़ लीजिएगा, आपको नोट्स भी आपको मैं प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। साथ ही अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई दिक्कत होगी तो आपको इस, आ, आपको इसके बारे में और बताया जाएगा। बाकी इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे आपको ये चैप्टर में अभी दो टॉपिक बचे हुए हैं, इस टॉपिक को कंप्लीट होने के बाद आपको उस चैप्टर, उस, इस चैप्टर का आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। Thank you for watching.